Hello viewers, myself DIPALI TRIVEDI and I am going to teach Hindi. But before starting the video, I want to say subscribe our channel and press the bell icon for latest update and like and share the video. Hello children, आज मैं आपको उप विषय शब्द के बारे में पढ़ाऊंगी। तो हमारा प्रश्न पहला उठता है कि शब्द किसे कहते हैं। तो आइए एक परिभाषा के द्वारा मैं आपको बताऊंगी शब्द किसे कहते हैं। दो या दो से अधिक वर्णों को मिलाकर शब्दों का निर्माण होता है। अर्थात हमें शब्द को बनाने के लिए दो या दो से अधिक वर्णों की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए कल, इसमें देखिए कितने वर्ण हैं, एक, दो। इसी प्रकार से दूसरा उदाहरण देखिए मटर, इसमें कितने वर्ण हैं, एक, दो, तीन, तीन वर्ण हैं। इसी प्रकार से तीसरा उदाहरण देखिए, क्या शब्द है, खटमल, इसमें कितने वर्ण हैं या कहें अक्षर हैं, एक, दो, तीन, चार। अर्थात आपने देखा कि शब्द बनाने के लिए हमें दो या दो से अधिक वर्णों की आवश्यकता होती है। लेकिन बच्चों, एक बात और समझने वाली है कि शब्द बनाने के लिए हमें वर्णों के क्रमबद्ध समूह को लेना पड़ता है। अर्थात वर्णों के क्रमबद्ध समूह को ही शब्द कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ निकले। इसी प्रकार से अब मैं आपको बताऊंगी शब्दों के प्रकार। शब्द कितने प्रकार के होते हैं? शब्द दो प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला हमारा आता है सार्थक शब्द। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था ऊपर कि सार्थक शब्द वो शब्द होते हैं जिनका कोई अर्थ होता है, जो हमारी बोलने, पढ़ने, लिखने की भाषा में प्रयोग होते हैं। जैसे कल, चल, जल, खत, इन सभी शब्दों का अर्थ होता है। जैसे कल का मतलब आने वाला कल या बीता हुआ कल, चल का मतलब चलना, जल मतलब पानी पीने के लिए जो हम लोग प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार से खत, खत मतलब पत्र या चिट्ठी। इसी प्रकार से ये सारे शब्दों का कोई ना कोई अर्थ है, तो ये हमारे हो गए सार्थक शब्द। अब नंबर दो पर आते हैं निरर्थक शब्द। निरर्थक शब्द वो शब्द होते हैं जिनका कोई अर्थ नहीं होता है और ना ही ये शब्दकोश में दिए होते हैं, जबकि सार्थक शब्द हमारे शब्दकोश में भी दिए होते हैं, परंतु निरर्थक शब्द इनका कोई अर्थ नहीं होता। जैसे अल, जैसे कोई कहता है कल अल, तो अल का कोई अर्थ होता है नहीं, ये हमारा निरर्थक शब्द है। ऐसे ही को, कोई कहे चल खल, तो खल का क्या अर्थ होता है? चल का तो अर्थ होता है, मैंने बताया, लेकिन खल का कोई अर्थ नहीं होता है, ये निरर्थक शब्द है। इसी प्रकार से कोई अगर बोले खत वत, तो खत का तो अर्थ होता है, लेकिन बत का क्या अर्थ होता है?
तो ये भी हमारा निरर्थक शब्द है। इसी प्रकार से कई शब्द ऐसे होते हैं जो निरर्थक होते हैं और हम अपनी साधारण बोलचाल भाषा में बोल देते हैं, जैसे खाना बाना, दाल बाल। तो दाल का तो अर्थ है, लेकिन दाल बाल उसका क्या अर्थ है, दूसरे शब्द का क्या अर्थ है, कोई अर्थ नहीं है। तो इसी प्रकार से आज आपने बच्चों जाना शब्दों के प्रकार कौन-कौन से होते हैं। दो होते हैं, पहला सार्थक शब्द और दूसरा निरर्थक शब्द। तो आइए बच्चों, अब मैं आपको बताऊंगी कि शब्द कैसे बनते हैं। तो आइए अब सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी बिना मात्रा वाले दो वर्णों वाले शब्द कैसे बनाए जाते हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पर क्या लिखा है, बा प्लस सा। तो इसको हम मिलाकर पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? बस। क्या पढ़ेंगे? बस। इसी प्रकार से नंबर दो पर आइए, जा प्लस गा, क्या हो गया हमारा? जग। क्या हो गया? जग, जग। इसी प्रकार से नंबर तीन देखिए, हा प्लस ला, क्या हो गया हमारा? हल। क्या हो गया बच्चों? हल। इसी प्रकार से चार नंबर देखिए, फा ल, तो मिलाकर पढ़ेंगे क्या हो जाएगा? फल। क्या हो जाएगा बच्चों? फल। इसी प्रकार से नंबर पांच पर देखते हैं, ना प्लस ला बराबर क्या हो गया हमारा? मिलाकर को क्या पढ़ेंगे? नल। क्या पढ़ेंगे? नल। तो अभी यहाँ पर आपने दो वर्णों वाले शब्द सीखे। अब मैं आपको इसी प्रकार से आगे तीन वर्णों वाले शब्द कैसे बनते हैं बताऊंगी। अब बच्चों मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी बिना मात्रा के तीन वर्णों वाले शब्द कैसे बनते हैं, उन्हें कैसे पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमारा देखिए क्या लिखा है ये, म प्लस टा प्लस रा। तो इसको मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा? मटर। क्या हो जाएगा? मटर। इसी प्रकार से नंबर दो देखिए, ब ट न, तीनों को वर्णों को मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा? बटन। इसी प्रकार से नंबर तीन पे देखिए, क म ल, तीनों को मिलाकर, तीनों वर्णों को मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा? कमल, कमल। नंबर चार देखिए, म ग र, आप तीनों वर्णों को मिलाइए, हमारा क्या हो जाएगा? मगर।
मगर। नंबर पाँच, क, ल, श। आप तीनों वर्णों को मिलाइए तो क्या हो जाएगा हमारा? कलश। क्या हो जाएगा? कलश। अब नंबर छः पर देखिए, म, ह, ल। तीनों वर्णों को मिलाइए, क्या हो जाएगा हमारा? महल। महल। तो इस प्रकार आपने तीन वर्णों वाले शब्द भी देखे। अब आते हैं चार वर्णों वाले शब्द बिना मात्रा के। आइए बच्चों, ये हमारे हैं बिना मात्रा के चार वर्णों वाले शब्द। तो जिसमें सबसे पहले हमारा शब्द क्या है? ब, र, ग, द. अब चारों को मिलाकर पढ़ते हैं, क्या हो जाएगा हमारा? बरगद। नंबर दो, श, ल, ज, म। अब चारों वर्णों को मिलाइए तो हमारा क्या हो जाएगा? शलजम। क्या हो जाएगा बच्चों? शलजम। नंबर तीन पर आइए, थ, र, म, स। अब ये जो अलग अलग वर्ण है इनको मिलाकर, चारों को मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या शब्द बनेगा? थर्मस। क्या हो जाएगा? थर्मस। इसी प्रकार से नंबर चार पे देखिए, ब, र, त, न। अब इस चारों को हम मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा? बर्तन। क्या हो जाएगा? बर्तन। इसी प्रकार से नंबर पाँच देखिए, अ प्लस ज प्लस ग प्लस रा। ये चारों वर्णों को मिलाकर पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा? अजगर। क्या हो जाएगा? अजगर। तो इसमें आप लोगों ने बच्चों सीखा कि बिना मात्रा के चार वर्णों वाले शब्दों को कैसे हम जोड़ जोड़ कर पढ़, पढ़ना सीखेंगे। इसी प्रकार से ये तो आप लोगों ने सीखे हैं बिना मात्रा वाले शब्द, लेकिन हमारे मात्राओं वाले शब्द भी होते हैं। तो आइए अब मैं आपको मात्राओं वाले शब्द भी सिखाती हूँ। तो आइए बच्चों, अब हम सीखेंगे मात्रा वाले शब्द, जिसमें पहला हमारा शब्द क्या है? मा, आ की मात्रा प्लस ला प्लस आ की मात्रा। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? मा ला, मा ला। नंबर दो, ग आ की मात्रा, तो हमारा क्या हो गया? गा, ज, र। तीनों को मिला देंगे तो क्या हो जाएगा हमारा शब्द? गाजर, गाजर।
इसी प्रकार से देख, आप देखिए, क प्लस ए की मात्रा प्लस ला और प्लस आ का, आ की मात्रा। तो ये हमारा क्या शब्द बन गया? का पर ए की मात्रा मतलब के और ला पर आ की मात्रा मतलब ला, मत अर्थात के ला, के ला। इसी प्रकार से आप देखिए, छोटी की मात्रा क सा बड़ा का मात्रा प्लस ना, तो का पर छोटी की मात्रा क्या हो गया? कि, और सा पर आ की मात्रा क्या हो गया? सा और न। तो क्या हमारा हो गया, मिलाकर पढ़ते हैं हम इसे कि सान, किसान। इसी प्रकार से नंबर पाँच पर आइए, पा, पा, उसके बाद छोटे उ की मात्रा ल, तो पा पर छोटे उ की मात्रा तो क्या हो गया? पु, और ला ल, तो इसे मिलाकर हम पढ़ेंगे क्या हो जाएगा? पुल। क्या हो जाएगा? पुल। इसी प्रकार से नंबर छः पर आते हैं। शब्द क्या है हमारा, आइए देखते हैं। थ, ए की मात्रा प्लस ला और आ की मात्रा, तो जब था पर ए की मात्रा हो जाएगा तो क्या हमारा शब्द अक्षर बन जाएगा ये? थे, और ला पर आ की मात्रा क्या हो जाएगा? ला। तो क्या हो गया हमारा? थैला। तो बच्चों, आज आपने हमारे शब्द संग सीखा कि शब्द किसे कहते हैं, शब्दों के प्रकार कितने होते हैं और बिना मात्रा वाले और मात्रा वाले शब्दों को कैसे बनाते हैं और कैसे पढ़ते हैं। तो आइए बच्चों, ये देखिए, ये हमारी है एक्टिविटी और ये हमारे कुछ यहाँ पर मैंने अक्षर निकाल कर रखे हैं। तो अब आप बच्चों एक एक कर कर आएंगे और इन अक्षरों की सहायता से शब्द बनाएंगे। तो सबसे पहले आरोही आप आइए और आप यहाँ पर दो वर्णों को जोड़कर शब्द बनाइए। आइए आरोही, तो पहले आप क्या बनाएंगी, इसमें से निकालिए और यहाँ पर बनाइए। फ, क्या बन गया बच्चा ये?
फल।
फल, वेरी गुड। तो ये दो वर्णों से हमारा एक अक्षर बन गया फल। इसी प्रकार से दूसरा बनाइए, ज ग, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो ये दूसरा शब्द हमारा क्या बना?
जग।
जग। बहुत अच्छे आरोही। इसी प्रकार से अब सक्षम आप आइए और अब तीन वर्णों को जोड़कर शब्द बनाइए।
इनको फिर से हटाकर और अब आपको तीन वर्णों से इन्हीं अक्षरों से साथ छाट कर शब्द बनाने हैं। तो सबसे पहले आपने क्या लिया? न। उसके बाद म,
म क
क। वेरी गुड तो ये तीन वर्णों से कौन सा शब्द हमारा बना?
नमक।
नमक। वेरी गुड इसी प्रकार से एक और बनाइए।
ज
ज,
ग
ग,
त जगत।
जगत। बहुत अच्छे सक्षम। तो आपने तीन वर्णों वाला पहला बनाया नमक, जगत। इसी प्रकार से आप तीसरा और चौथा भी बनाएँगे। तो आइए अब हम चार वर्णों को जोड़कर शब्द बनाएँगे। तो आइए कसक और आप चार वर्णों वाला एक शब्द बनाइए आकर। ये कौन सा अक्षर है?
ब
ब। बहुत अच्छे। उसके बाद र, ब, र।
र
उसके बाद
ग
ग। बहुत अच्छे। उसके बाद
त
द. तो ये हमारा कौन सा शब्द तैयार हो गया? ब, र, ग, द.
त
कौन सा शब्द तैयार हो गया?
बरगद।
बहुत अच्छे। अब सूर्यांश आप आइए और एक चार वर्णों वाला शब्द आप बनाइए आकर।
ख
ख,
ट
ट,
म
म,
ल खटमल।
ल। तो ये कौन सा शब्द बन गया? खटमल। तो बच्चों, आपने देखा इस एक्टिविटी से ऐसे ही अक्षरों के द्वारा आप दो वर्णों वाले, तीन वर्णों वाले, चार वर्णों वाले शब्द जोड़कर बनाना सीखेंगे। आइए बच्चों, अब इस एक्टिविटी को करते हैं। इस एक्टिविटी में दो शब्द दिए गए हैं, एक सही शब्द और एक गलत शब्द। तो आपको सही शब्द पर निशान लगाना है। आइए, तो सबसे पहले आप आइए बेटा सूर्यांश, बताइए सही शब्द कौन सा है, पेड़ या पैर? उसमें सही का निशान लगा दीजिए।
पैर पैर।
बहुत अच्छे, पैर। अब रोली आप आइए, बताइए कौन सा शब्द सही है, मला या माला? एक में आप सही का निशान लगा दीजिए।
माला।
माला। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अब इसी प्रकार से राहुल आप आइए। अब आप नंबर तीन पे देख रहे हैं, एक शब्द दिया गया है, सही शब्द क्या है, सूरज या सरज?
सूरज।
सूरज। बहुत अच्छे। इसी प्रकार से नंबर चार पर आते हैं। अब ताशिफ, आप आइए, बताइए कौन सा शब्द सही है, चूहा या चहा?
चूहा।
चूहा, बहुत अच्छे। और नंबर पाँच पर देखते हैं, शब्द कौन सा सही है, घड़ी या घड़?
घड़ी।
घड़ी, बहुत अच्छे। तो इसमें आपने सही शब्द को भी पहचान कर उसमें सही निशान को भी लगाना सीखा। तो ऐसे ही बच्चों, आप घर पर भी अपने एक्टिविटी के माध्यम से शब्दों को बना बना कर देखेंगे। धन्यवाद।